उधारन नौ भाज पी एक्स बराबर तीन एक्सी घाद चार रिन एक्सी घाद तीन धन तीस एक्स रिन एक को निम्निकित से भाग देने पर शेश्वल ग्याद किजिए पहला एक्स धन एक बी दो एक्स रिन एक हल ए भाज बराबर भाज पी एक्स पी एक्स बराबर तीन एक्सी घाद चार रिन एक्सी घाद तीन धन तीस एक्स रिन एक तथा भाजक बराबर जी एक्स बराबर एक्स धन एक है तब हमें शेश्वल ग्याद करना है शेश्वल प्रमे से हम जानते हैं कि शेश्वल आर बराबर पी ए होता है तब भाज एक्स रिन एक्से करें चुकि भाजक एक्सं एक है इसलिए R बराबर P रिन एक होगा P X में X बराबर रिन एक रखने पर शेशफल बराबर P रिन एक रखने पर प्राप्त होगा बराबर हमारे पास भाज जो है उसमें हम X के स्थान पर रिन एक रखेंगे तो 3 X के स्थान पर रिन एक कगा 4 रिन फिर X के जगा में रिन एक कगा 3 धन 30 X से तो 30 और X के स्थान पर रिन एक रिन एक बराबर 3 रिन एक कगा 4 बराबर अब तीन एक यह हो गया आप माहले लाखेंगे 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 ल चार और रिण 30 रिण 1 रिण 31 बराबर रिण 27 इस तरह से शेश्फल बराबर रिण 27 हमें प्राप्त हुआ ज्या इस प्राश्न का हल है उधारण 9 B दो एक्स रिण 1 यहाँ पर नुधारण B का हल यहाँ पर भाज पी एक्स बराबर तीन एक्स का घाद 4 रिण एक्स की घाद 3 धन 30 एक्स रिण 1 है और भाजक जी एक्स बराबर दो एक्स रिण 1 है तब हमें शेश्फल पी ए ग्याद करना है शेश्फल बराबर पी ए यह हमें ग्याद करना है यहाँ यहाँ दो एक्स रिण 1 को को हम जब दो उभैनिष्ट यहां से निकालेंगे तो कोश्टक में हम एक्स रिण एक बटा दो लिखेंगे अब एक के स्थान पर हमें एक के स्थान पर हमें एक बटा दो दिख रहा है तो अतहा अतहा शेश्फल शेश्फल पी एक बटा दो होगा यहां पर भाजे जो है तीन एक्सी घाट चार रिण एक्सी घाट तीन धन तीस एक्स रिण एक में हम एक्स के स्थान पर एक बटा दो रखेंगे तो हमें प्राप्त होंगा तीन एक बटा दो का घात चार रिण एक बटा दो का घात तीन धन तीस एक बटा दो रिण एक बराबर तीन गुणित एक बटा दो कघा चार जब हम करेंगे तो एक बटा दो गुणित एक बटा दो गुणित एक बटा दो बराबर एक बटा गुणित एक बटा दो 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 गुणित एक इन दोनों तीन बटा 16 रिन एक बटा आठ का जब हम लगुत्तम निकाले तो 16 16 को 16 से भाग किये तो 1 1 गुणित 3 रिन 16 को 8 से भाग किये 16 भाग किता 8 2 2 गुणित 1 2 धन यहां पर हमें 14 मिला बराबर एक बटा सोला धन चौदा बराबर इसे हम लिख सकते हैं चौदा एक बटा सोला तो अता हमें शेशफल बराबर चौदा एक बटा सोला प्राप्त होता है यह इस प्रश्न का हल है